आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
If 1 plus sin theta plus sin square theta plus dot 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 to infinity equal to 4 plus 2 root 3 where 0 is less than theta is less than pi and theta does not equal to pi by 2 then. तो यहाँ पर हम देखेंगे ये हमारे पास क्या है, एक जीपी है जो कि इनफाइनाइट है। तो इनफाइनाइट जीपी का सम क्या होता है, S infinity equal to A upon one minus R. A यहाँ पर फर्स्ट टर्म होता है, A is first term of series and R is ratio. तो यहाँ पर ये जो सीरीज है हमारे पास, इसका फर्स्ट टर्म क्या होगा, तो ए इक्वल टू वन होगा यहाँ पर। एंड रेशियो फाइंड करेंगे तो रेशियो क्या आएगा, second term upon first term mean sine theta upon one equal to क्या आएगा हमारे पास, sine theta. And sine theta की वैल्यू पाई बाई टू नहीं हो, मतलब थीटा की वैल्यू पाई बाई टू नहीं हो सकती जिससे ये वन के इक्वल ना हो। तो हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, S infinity equal to one upon one minus sine theta. तो ये क्या हो जाएगी, हमारे पूरे लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू हो जाएगी। तो इस इक्वेशन को अगर हम वन ऐड करें तो क्या कहेंगे, फ्रॉम वन हम क्या लिख सकते हैं, one upon one minus sine theta equal to four plus two root three. तो यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हमारे पास वैल्यू क्या आएगी, one equal to four minus का four sine theta plus two root three and sine में मल्टीप्लाई होगा माइनस का two root three sine theta. सबको एक साइड सेपरेट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, four sine theta and plus का two root three sine theta and ये हमारे पास टू रूट थ्री क्या आ जाएगा, माइनस का two root three and four left hand side आएगा तो कितना हो जाएगा, माइनस का थ्री इक्वल टू जीरो। अब यहाँ पर अगर हम फर्स्ट टू इक्वेशन से कॉमन लेते हैं टू साइन थीटा, तो हमारे पास वैल्यू क्या बचेगी यहाँ पर, यहाँ से तो आ जाएगा हमारे पास टू एंड यहाँ पर क्या बचेगा, हमने टू साइन थीटा कॉमन लिया प्लस का रूट थ्री एंड यहाँ पर से कॉमन लेंगे हम माइनस का रूट थ्री, तो क्या वैल्यू क्या बचेगी यहाँ पर, टू प्लस का root three equal to zero. तो यहाँ पर हमारे पास फैक्टर हो जाएंगे यहाँ से two sine theta माइनस का रूट थ्री एंड एक ब्रैकेट में क्या आ जाएगा टू प्लस का root three equal to zero. Two plus root three constant value है एंड ग्रेटर देन ज़ीरो है तो इसे राइट हैंड साइड शिफ्ट कर देंगे एंड हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी? टू sin theta माइनस का root three equal to zero, जिसे हम लिख सकते हैं sine theta equal to root three by two. तो यहाँ से हम देखेंगे कि हमें वैल्यू theta की फाइंड किसमें ज़ीरो और पाई के बीच में करनी थी, तो हम इस रूट थ्री बाई टू को लिख सकते हैं sine root three by two sine में वैल्यू कितने की होती है? सिक्सटी की, तो सिक्सटी को लिखेंगे हम पाई बाई थ्री। एंड एक फॉर्मूला डिफाइन करेंगे, if sine theta equal to sine alpha given हो तो हम theta इक्वल टू लिखते हैं n pi plus minus one की पावर एन इंटू अल्फ़ा। तो यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो हमारे पास वैल्यू क्या आएगी? Theta equal to n pi plus minus one की पावर एन एंड अल्फ़ा की जगह क्या आएगा? पाई बाई थ्री। अब एन की वैल्यू पुट करेंगे एन इक्वल टू ज़ीरो। जब n equal to zero put करेंगे तो theta इक्वल टू क्या आएगा हमारे पास? एन इंटू पाई। जब हमने एन को पुट किया है ज़ीरो तो ये फ़र्स्ट टर्म क्या हो जाएगा? ज़ीरो। एंड सेकेंड टर्म में ये पावर इवन होगी तो ये टोटल टर्म क्या हो जाएगा? Positive means pi by three. जब n equal to one put करेंगे तो कितनी वैल्यू आएगी हमारे पास यहाँ से? Theta equal to pi odd power पे माइनस का pi by three equal to क्या आएगा? Two pi by three. अब अगर हम n इक्वल टू टू लेते हैं तो वैल्यू क्या आएगी हमारे पास? Two pi plus pi by three, जो कि पाई से ग्रेटर देन हो जाएगी, तो हम इसे निगलेक्ट करेंगे। हमारे पास यहाँ से theta की दो वैल्यू आई हैं, pi by three and two pi by three, जो कि हमें फाइंड करनी थी। यही फाइनल आंसर होगा। ना ऑप्शन चेक करेंगे, ऑप्शन ट्रू होगा यहाँ पर ऑप्शन फोर।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।